नमस्कार साथियों, आजकल प्रत्येक व्यक्ति दिल्ली और दिल्ली के निकटवर्ती इलाकों में बढ़ते हुए प्रदूषण की बात कर रहा है। अखबार, टीवी, रेडियो, सोशल मीडिया, हर जगह इसकी चर्चा हो रही है। वैसे तो दिल्ली और दिल्ली जैसे महानगरों में प्रदूषण की समस्या बारह महीना एक स्थायी रूप से बनी हुई है, लेकिन ख़ास तौर पर अगर हम अक्टूबर और नवंबर की बात करते हैं तो इस महीने में एयर पोल्यूशन काफ़ी बढ़ जाता है, एयर क्वालिटी काफ़ी ख़राब हो जाती है। अगर हम इसके पीछे कारणों की बात करें तो तीन मुख्य कारण निकल कर के सामने आते हैं। पहला कारण है end of the monsoon season, यानी कि वर्षा ऋतु का समाप्त होना। दूसरा है end of the harvest season, यानी कि फसलों की कटाई। और तीसरा कारण है दीपावली जैसा त्यौहार। जैसे कि पहला कारण मैंने बताया end of the monsoon season, यानी कि वर्षा ऋतु का समाप्त होना। जब तक बारिश होती है तो हवा में इकट्ठा होने वाले माइक्रो और मैक्रो पार्टिकल्स जो पोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं वो बारिश के साथ बह जाते हैं। लेकिन जैसे ही मानसून समाप्त होता है, हवा में इकट्ठे होने वाले इन मैक्रो मैक्रो पार्टिकल्स का नंबर बढ़ता जाता है। और मानसून के समाप्त होने के साथ साथ जैसे जैसे तापमान कम कम होता जाता है, टेम्परेचर कम होता जाता है, इनकी डेंसिटी और ज़्यादा बढ़ने लगती है और इसीलिए अक्टूबर नवंबर के समय में पोल्यूशन का स्तर काफ़ी बढ़ने लगता है। दूसरा कारण मैंने बताया end of the harvest season, यानी फसलों की कटाई। दिवाली तक फसलों की कटाई पूरी हो जाती है। अब फसलों की कटाई के बाद जो फसलों के अवशेष बचते हैं, जिसे पराली कहा जाता है, उसे जला दिया जाता है। ख़ास तौर पर हरियाणा और पंजाब के अंदर ये समस्या काफ़ी बड़े स्तर पर विद्यमान है। अब इस पराली के जलने से जो धुआं पैदा होता है, अगर वो धुआं दिल्ली जैसे महानगर में जहाँ पर प्रदूषण पहले ही बहुत ज़्यादा है वहाँ तक पहुँचता है तो एयर क्वालिटी और ज़्यादा डिटीरियोरेट कर जाती है। और तीसरा रीज़न मैंने बताया वो है दीपावली का त्यौहार। दीपावली के त्यौहार पर हज़ारों लाखों की संख्या में पटाखों को जलाया जाता है। अब उन पटाखों के जलने से जो धुआं पैदा होता है और उस धुएं के अंदर जो पोल्यूटेंट्स हैं उसकी वजह से एयर क्वालिटी और ज़्यादा डिटीरियोरेट हो जाती है। जैसे अगर मैं एक ब्रीफ में आपको बताऊं तो पटाखों के अंदर आपने देखा होगा कि कुछ पटाखे हरे, कुछ पटाखे लाल, कुछ पटाखे पीले दिखते हैं, जल जलते हुए दिखते हैं। तो पटाखों के अंदर एक कलरिंग एजेंट डाला जाता है, जैसे aluminium, lithium, copper, strontium, barium nitrate, antimony, sulphide, cadmium, arsenic. ये सारे एलिमेंट्स पहले तो स्किन को इरिटेट करते हैं। दूसरा, हमारे फेफड़ों में जब पहुंचते हैं तो फेफड़ों में पहुंचने के बाद हवा को फेफड़ों में ले जाने वाली धमनियों को और उसके साथ साथ फेफड़ों से अवशोषित होकर ब्लड में पहुंच करके बॉडी के हर सिस्टम को अफेक्ट करते हैं। दूसरा, इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है उसमें पाए जाने वाले ऑक्सीडाइजिंग एंड रिड्यूसिंग एजेंट्स, जो कि आग को जलाने में मदद करते हैं, जैसे लेड कंपाउंड्स हैं, पोटेशियम नाइट्रेट है, परक्लोरेट है, मरकरी है। ये एलिमेंट्स जब हमारी बॉडी में पहुंचते हैं, जब हमारे ब्लड में पहुंचते हैं लंग्स के द्वारा, पर्टिकुलरली जो छोटे बच्चे हैं, जो इन्फेंट्स हैं, जो चिल्ड्रंस हैं, उसके अंदर जो मेंटल हेल्थ है, जो उनकी ब्रेन की ग्रोथ है, उसको हैम्पर करता है। और कुछ दिन पहले एक आंकड़ा सामने आया जिसमें यह बताया गया कि भारत के अंदर एक वर्ष में एक लाख से भी ज़्यादा पाँच साल से छोटे बच्चे एयर पोल्यूशन की वजह से मर जाते हैं और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है ये ऑक्सीडाइजिंग एंड रिड्यूसिंग एजेंट्स। तीसरा मुख्य कारण है जो इसके अंदर फ्यूल डाला जाता है, जिससे पोटेशियम नाइट्रेट कहा जाता है, वो भी that that also is a toxic dust and responsible for the lung cancer. So मुख्य रूप से पटाखों से निकलने वाले colouring agents, oxidising agents, reducing agents and the fuel सब मिलकर के एयर पोल्यूशन को, एयर क्वालिटी को और ज़्यादा डिटोरेट कर देते हैं। इसीलिए अक्टूबर और नवंबर के इस महीने के अंदर जो क्वालिटी है एयर की वो और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट के हिसाब से वैसे तो पोल्यूशन की समस्या दिल्ली जैसे महानगरों में स्थायी है, लेकिन अक्टूबर और नवंबर के इस महीने में जो एयर क्वालिटी है वो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा स्थापित किए गए मानकों से 300 गुना ज़्यादा बुरी हो जाती है, जो कि निश्चित रूप से चिंताजनक है। अब इन समस्याओं से कैसे जूझा जाए? जहाँ तक पराली का सवाल है, जैसे कि मैंने बताया कि जो फसलों के अवशेष हैं जिसको जलाने से धुआं पैदा होता है, जो कि पोल्यूशन को और ज़्यादा बढ़ा देता है, उसको निपटाने के लिए मुख्य रूप से तीन सुझाव दिए जा सकते हैं। पहला सुझाव तो ये है कि पराली को पशुओं के लिए चारा बना करके प्रयोग किया जाए। भारत सरकार या प्रदेशीय सरकार, प्रांतीय सरकार मिलकर के ऐसा कार्य किया जा सकता है कि बड़ी-बड़ी गौशालाएं जिनके अंदर बहुत अधिक मात्रा में गायें और बछड़े हैं, वहाँ पर पराली को पहुँचाया जाए और इस पराली को पानी की व्यवस्था कर करके पशुओं को चारे में दिया जाए, ताकि इसको जलाने से पैदा होने वाले धुएं को समाप्त किया जा सके।
और दूसरा है कि इस पराली से बिजली भी बनाई जा सकती है, जैसे कोयले से ताप घरों में बिजली बनाई जाती है। पिछले कुछ दिनों पहले उत्तराखंड सरकार का एक बहुत बड़ा और अच्छा इनिशिएटिव सामने आया, जिसमें चीड़ के गिरने वाले पत्ते, जिससे प्रायः जंगलों में आग लग जाती थी, आजकल उससे बिजली बनाई जा रही है। तो जब चीड़ के पत्तों से बिजली बनाई जा सकती है तो पराली से भी ताप घरों में बिजली बनाई जा सकती है। इस तरह से पराली की समस्या से निपटारा पाया जा सकता है। और तीसरा ये है कि जैसे वृक्षों की छाल से या पेड़ों के पत्तों से कागज़ बनाया जा सकता है, तो उसी तरह से इस पर रिसर्च किया जाना चाहिए और एक ऑल्टरनेटिव यह निकाला जा सकता है कि पराली को हम मोटा कागज़ बनाने में प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से इन तीन मुख्य विचारों से पराली जैसी समस्या से निपटारा पाया जा सकता है। और दूसरा मैंने जो बताया द मानसून सीज़न, जो तापमान तापमान में चेंजेस आते हैं और जो दूसरा मौसम में बदलाव आता है, वो तो निश्चय रूप से मनुष्य के हाथ में नहीं है। और तीसरा कारण जैसा बताया मैंने कि दिवाली पर जलने वाले पटाखों से, उसे भी हम सब मिल कर के काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। उसके लिए भी कोई और कई अल्टरनेटिव सुलझाए गए हैं। सबसे पहली बात तो जितना हो सके पटाखों पर बैन लगाना चाहिए और पिछले कुछ सालों से इस पर काफ़ी अवेयरनेस भी आई है। केंद्रीय सरकार ने और प्रांतीय सरकारों ने इस पर जागरूकता लाने के लिए काफ़ी प्रयास भी किया है और काफ़ी हद तक इस पटाखों को जलाने की संख्या में, प्रतिशत में कमी भी आई है। दूसरा ये है कि आजकल एक नई मुहिम चलाई गई है ग्रीन क्रैकर्स के, जिसमें 30 प्रतिशत तक प्रदूषण कम होता है, तो उसको भी अपनाया जा सकता है। लेकिन हमारा प्रयास ये रहना चाहिए कि हम इसको बिल्कुल ज़ीरो स्तर तक लेकर के जाएं, ताकि प्रदूषण के बढ़ने वाले इस कारण को भी हम काफ़ी स्तर तक कम कर सकें। तो आशा है कि ये संदेश आप सभी लोगों तक पहुँचे और हम सभी लोग इसमें अपना सहयोग दें, तो जिसकी वजह से बढ़ते हुए प्रदूषण की समस्या को भी नियंत्रण किया जा सके और इस प्लेनेट को, इस ग्रह को हर मनुष्य के लिए एक सुरक्षित स्थान बना सकें और हमारे आने वाली पीढ़ियों को हम एक सुरक्षित ग्रह दे सकें। इसी के साथ ही मैं अपनी बात को विराम देता हूँ। नमस्कार।